मुरैना में किसानों ने आवारा पशुओं से निजात पाने के लिए एक ऐसी मशीन का प्रयोग किया है, जिससे आवारा पशु न केवल खेतों के अंदर घुस पाएँगे, बल्कि दूर से ही देखते रहेंगे, लेकिन खेत में घुस, घुसने की हिम्मत नहीं करेंगे। क्या है यह टेक्नोलॉजी वाली मशीन? इस मशीन को झटका मशीन कहा जाता है। यह मशीन चार्जेबल होती है, क्योंकि इस मशीन में एक पावर बैटरी होती है, जिससे एक तार निकालकर खेत के चारों ओर लगा दिया जाता है, जिसे लगभग 50 से 60 बीघा तक लगाया जा सकता है, जिसके कारण आवारा पशु खेत में घुसने की हिम्मत नहीं करता है और जैसे ही वह घुसता है और तार के संपर्क में आता है तो वह आवारा पशु उसको एक हल्का सा झटका लगता है, जिससे वह दूर भाग खड़ा होता है। इससे पशु को भी कोई नुकसान नहीं होता है। इस मशीन की कीमत लगभग चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये बताई जाती है।
जैसा कि हम देख रहे हैं कि हमारे क्षेत्र में किसान भाई फसल जो विभिन्न तरह की रबी सीजन की लगाई है, उसमें हम देखें कि जो आवारा पशु जिन्हें कहते हैं, चाहे वो नीलगाय है या जो गाय हैं हमारी जो रोड पे आवारा घूम रही हैं, तो उनके द्वारा फसल को बहुत ही नुकसान पहुँचाया जाता है। तो इसके लिए किसान भाइयों ने शुरू में जो कटीले तार होते हैं उनका भी प्रयोग किया, परंतु कभी-कभी उनको भी जो उसमें बुल जिन्हें सांड कहते हैं उनके द्वारा तोड़ के फसल को नुकसान पहुँचाया जाता है। तो इसी दृष्टिकोण से किसानों ने पिछले दो साल से धीरे धीरे जो झटका मशीन कहते हैं, लाइट की मशीन होती है, इसमें करंट डायरेक्ट प्रभावित नहीं किया जाता है, इसीलिए किसी भी जनधन की हानि की जो हम बात करते हैं वो किसी तरह की नहीं होती है। उसमें क्या होता है कि जैसे हमने केवल दो तार फेंसिंग में लगाते हैं, एक किसान के लिए आर्थिक रूप से भी वो लाभकारी है। लगभग मान के चलते हैं कि चौदह पंद्रह हज़ार रुपये के खर्चे में उसकी बीस पच्चीस बीघे जो ज़मीन होती है उसकी अच्छी तरह से तार फेंसिंग होके और पशुओं से सुरक्षा हो जाती है। परंतु यही ध्यान रखना होता है कि उसको मशीन को लगाने के लिए जहाँ भी, क्योंकि चार्जिंग होती है उसमें बैटरी, तो अपना जो ट्यूबवेल होता है वहाँ पर स्थापित करके और फिर उसको तार फेंसिंग करके किसान भाई लगा लेते हैं। दूसरी हम बात कर रहे हैं कि जब उसके द्वारा किसी भी पशु को, या हम सोचते हैं कि कोई अनजाने में हमारा दूसरा भाई या इंसान ही जैसे चाहे वो कोई भी हो आ सकता है, तो उसमें जो करंट है वो डायरेक्ट प्रभावित नहीं होता है। डायरेक्ट होगा तो निश्चित है कि जनधन की हानि हो सकती थी। तो वो जैसे एसी और डीसी की जो हम बात करते हैं, तो इस तरह से करंट जो है कन्वर्ट होके जाता है, तो झटका लगता है एकदम बहुत तेज़ उसको, जिससे कि वो दोबारा जाने की हिम्मत नहीं करता है उसके पास में। तो इस तरह से झटका लगने से और पशु को भी कोई नुकसान नहीं होता है और किसानों की फसल है वो भी बचत हो रही है, एक तरह से नुकसान से भरपाई हो रही है और उसका उत्पादन हमको ठीक से मिल रहा है।